अब इस लेक्चर के अंदर ना आपको एक सिंपल सी app का कोड मैं देने वाला हूँ which can help you to understand कि FastAPI किस तरीके से इतनी फास्टली काम करती है। Let's see कि हमारी app किस तरीके से बनेगी और मैं सिंपली आपको कोड लिख के दूंगा and then we will understand कि कोड में क्या-क्या चीज़ें पड़ी हुई हैं। Let's jump into our screen. यहाँ पे अगर गौर करें आप तो मैं इसको बंद करता हूँ, यहाँ पे एक नया फोल्डर क्रिएट करता हूँ ज़ीरो टू app, इसको मैं बोल देता हूँ सिंपली Book Store app, इसे बोल देते हैं Book Store app. Simple सी एक मैंने इसका app का नाम रख दिया Book Store app. और यहाँ पे, अ, एक छोटा सा काम करते हैं हम, हम पहले यहाँ पे एक फ़ाइल बनाते हैं बुक्स डॉट जेसॉन। जेसॉन की फ़ाइल क्या होती है, ये डेटा की फ़ाइल होती है, ठीक है, और इसको आप खुद से भी क्रिएट कर सकते हैं, तो ये आप पे डिपेंड करता है कि किस तरीके से क्रिएट करनी है। So I am just making a data file, उसकी प्राइस, उसकी आईडी और बुक का डेटा जो है वो मैं यहाँ पे आपके साथ लिखता हूँ। सो मैं ये एक डेटा रैंडमली नेट से उठा लेता हूँ, sorry not like that, copy paste. ये मेरे पास रैंडमली बुक का डेटा आ गया, ठीक है। हैरी पॉटर है, फिक्शन है, 15 इसकी प्राइस है, पाउंड्स में हो सकती है, डॉलर्स में हो सकती है, और ये बुक आईडी है। So I try to, uh, copy a data set जो हमारा एक रैंडम डेटा सेट है, ठीक है, बुक्स का। सो यहाँ पे बुक्स डॉट जेसॉन की हमने फाइल बनाई, ठीक है, and then we have a main file as well, and then we will also have a requirement file, ठीक है। सो यहाँ पे एक और मैं फाइल बनाता हूँ requirements dot T X T. Obviously हम इसको बाद में भी बना सकते हैं, पहले भी बना सकते हैं, it's totally up to you कि आपको पता है कौन-कौन सी लाइब्रेरी आपने यूज़ करनी है। और तीसरी हम फाइल यहाँ पे बनाते हैं मेन डॉट पाई, सही है, और सेम फोल्डर के अंदर इसको हमने रखना है। मैं गलती से इसको बाहर वाले फोल्डर के अंदर रख रहा था। ओके, तो यहाँ पे मैं पूरे का पूरा कोड पहले लिखता हूँ कॉपी करके, यहाँ पे इसको not this one, sorry, copy paste. ये मैंने अपनी app का जो कोड है मेन डॉट पाई इसको रख दिया। अब रिक्वायरमेंट्स की फ़ाइल के अंदर तीन हमें, अ, रिक्वायरमेंट्स की फ़ाइल चाहिए। एक है, अ, एक और लाइब्रेरी जो हमें चाहिए है यहाँ पे, let me see if we have that और नॉट। पिप इंस्टॉल, नाम है इसका mangum, mangum. Let's see if we already have that और नॉट। फिर इसके बारे में हम बात करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरीके से हमारे काम आएगी। So whenever you are installing something it takes a little bit of time. हमारे पास ऑलरेडी है। मैं यहाँ पे पिप इंस्टॉल पिप रेक्स को भी इंस्टॉल करता हूँ क्योंकि हमने रिक्वायरमेंट्स की फाइल बनानी है and we already have this environment. ये वाली जो फाइल है इसको मैं अब डिलीट कर रहा हूँ and we will create that by pip request library जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी देखा था, ठीक है।
ये हमारे पास इंस्टॉलेशन हो रही है। जैसे ये इंस्टॉल होगी then I am gonna show you कि हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो काम कर सकती हैं। और ज़ाहिर बात है पिप एक अच्छा खासा टाइम लेती है इंस्टॉलेशन के लिए, इस वजह से इसमें मैं काम कर रहा हूँ। तब तक आपको मेन app के बारे में बता देता हूँ कि ये क्या चीज़ है। हमने जेसॉन का लाइब्रेरी को इंपोर्ट किया, ठीक है, ओएस को इंपोर्ट किया जिससे ऑपरेटिंग सिस्टम हैंडलर हम देखेंगे। सो टाइपिंग के अंदर हमने लिटरल्स एंड ऑप्शनल्स जो, uh, लिटरल एंड ऑप्शनल को इंपोर्ट किया, and then we have this U U I D four which works with the text data set. और ये हमारे पास एच टी टी पी एक्सेप्शंस हैं। एच टी टी पी क्या होता है? ये बेसिकली प्रोटोकॉल्स होते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे आने वाले दिनों में जब हम जैंगो पढ़ेंगे। FastAPI हमारी लाइब्रेरी है। रैंडम को हमने इंपोर्ट किया just for randomize something in the app. यहाँ पे हम FastApi इनकोडर्स के थ्रू जेसॉनेबल इनकोडर को लोड कर रहे हैं, जो क्या करता है, जेसॉन फाइल को लोड करता है। और यहाँ पे पाईडेंटिक से हमने बेस मॉडल को इंपोर्ट किया और मैंगम से हमने मैंगम को इंपोर्ट किया। ये बेसिकली क्यों, अ, यूज़ होती है मैंगम? ये, अ, डिप्लॉयमेंट के लिए बेसिकली यूज़ होती है। So, uh, you don't need to be worried about anything अगर यहाँ पे हम किसी लाइब्रेरी को यूज़ करते हैं या नहीं करते, ठीक है। सो, यहाँ पे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का बड़ा रोल होता है जब भी आप FastApi या किसी भी किस्म की वेब app को बनाने की कोशिश करते हैं। सो, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप, अ, ऊप जिसे बोला जाता है या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग या ओ ओ पी जिसे बोला जाता है, इसको ज़रूर देखें। और डिफरेंट किस्म के लेक्चर्स यूट्यूब पे भी अवेलेबल हैं, and I am planning to upload also one of my playlists जिसके अंदर हम क्लास, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग और नेस्टेड फंक्शन, फंक्शन इस तरीके की काफ़ी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। बट आपसे रिक्वेस्ट है कि इंटरनेट पे जाके कम अज़ कम ऊप्स को या ऊप को ज़रूर देखिएगा, then we will learn in a better way कि फ्लास्क, जेंगो और FastApi कैसे काम करती है। बट कीपिंग इन माइंड, यहाँ पे हम अब अपनी app को रन करने की कोशिश करते हैं पहले, फिर हम बात करते हैं कि ये app किस तरीके से आप लेके आ सकते हैं अपने, अ, काम के अंदर। और इसका बेस्ट तरीका ये है, जैसे हम फ्लास्क की app को रन करते थे, सी डी, यहाँ से मैं लिखता हूँ सी डी वन स्लैश बैक और यहाँ पे ज़ीरो टू के अंदर मैं आ गया। ये है जी मेरी लिस्ट ऑफ फाइल्स। मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको नज़र आए। इसको मैं बंद कर लेता हूँ, आपने यहाँ पे नज़र रखनी जहाँ पे मेरा कर्सर है। And now I am going to write python, ठीक है। python ने रन करना है, किस चीज़ को रन करना है वो अब हम देख रहे हैं। माइनस एम हम लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे यू वी आई कॉर्न, ठीक है, सही है।
और इसके बाद हम लिखेंगे मेन कॉलन साइन app, ठीक है। अब इसको मैं रन करने की कोशिश करता हूँ। Sometimes it it run, sometimes it gives you error. यहाँ पे मेरे पास रन कर गई है। मैं यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सिंपली आ रहा है welcome message, welcome to my book store app, ठीक है। सो इस तरीके से आप किसी भी चीज़ को बना सकते हैं और Book Store app के अंदर आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे सिंपल एक कुछ क्लासेस को यूज़ करते हुए Book Store app को यूज़ किया है and there you can see कि हमारे पास app चली है और यहाँ पे मैंने सिंपल एक मैसेज को राउट करवाया एंड दैट्स इट, ठीक है। और अगर मैं रैंडम बुक की बात करूँगा तो मेरे पास रैंडम बुक्स आ जाएंगी, लिस्ट बुक करूँगा तो वो लिस्ट आ जाएंगी, and then book by index करूँगा तो वो मेरे पास ये आ जाएंगी। एल्स मेरे पास डिफरेंट किस्म के और भी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन आप चेक करें कि यहाँ पे हमारे पास फर्दर डिफरेंट किस्म के पेजेस आ रहे हैं। ये हमारा मेन होम पेज है, ठीक है। अगर आप गौर करें यहाँ पे, so we have to manage these pages as well whenever we are working on some kind of apps, ठीक है। और उसके लिए ज़ाहिर बात है आपको नॉलेज होना ज़रूरी है कि किस तरीके से आपके ये वाले पेजेस जो हैं वो काम करते हैं। Just imagine I will try to run this page. मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे जाते हैं, लेट्स सी हमारे पास क्या आता है। तो ये आ गया जनाब, आपके पास कोई भी एक रैंडम बुक आ गई। मैं दोबारा रन करूँगा तो उनमें से कोई भी रैंडम बुक उठा के ये मुझे प्रिंट कर देगा। ये हमारा सेकंड पेज है रैंडम बुक का। तो जैसे मल्टीपल पेजेस बनाए जाते हैं किसी भी वेबसाइट के, this is one of the things which you can use. अगर मैं लिस्ट बुक्स को उठाऊंगा तो मेरे पास सारी बुक्स की लिस्ट आ जाएगी, समथिंग लाइक दिस। ले तो ये मेरे पास लिस्ट ऑफ बुक्स आ गई, जितनी भी मेरे पास बुक्स हैं। अगर मैं इसको रिफ्रेश भी करता जाऊंगा मेरे पास लिस्ट ऑफ बुक्स वैसे की वैसी रहेंगी। अगर मैं अगला पेज चलाता हूँ बुक बाय इंडेक्स, मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ बुक बाय इंडेक्स, मेरे पास कोई चीज़ नहीं है। रीज़न क्या है, मेरे इस पेज के अंदर फ्रंट एंड के लिए मैंने यहाँ पे इंडेक्स को ऐड किया है, वो कोई भी इंडेक्स हो सकता है, ठीक है। वो इंडेक्स कौन सा है, वो बेसिकली जिस पे कोई भी क्लिक करेगा उसकी बेस पे आपके पास ये इंडेक्स आ जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश टू लिखता हूँ अगर, तो मेरे पास दो नंबर इंडेक्स पे ये वाली बुक पड़ी है, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे थ्री लिखता हूँ तो मेरे पास, सॉरी मैंने कंट्रोल एंटर दबा दिया, यस, थ्री लिखता हूँ तो मेरे पास ये वाली पड़ी है। और ये इंडेक्स कहाँ से आ रहे हैं, ये जो मेरा डेटाबेस है बुक्स डॉट जेसॉन का, इसके अंदर से इंडेक्स आ रहे हैं। ये इंडेक्स हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी कि ज़ीरो से स्टार्ट करना है आपने क्योंकि python में है। टोटल आपके पास पांच इंडेक्स हैं, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे चार लिखता हूँ, still I get a book. यहाँ पे मैं पाँच लिखता हूँ, लेट्स सी, तो मेरे बुक के अंदर इंडेक्स की रेंज खत्म हो गई है। And this is how you can actually develop your book store app कि आप डिफरेंट किस्म की रेंजेस यहाँ पे जितनी भी बुक्स आपके स्टोर में पड़ी हैं वो एक्सेल या जेसॉन की फाइल के अंदर आप प्रोवाइड कर दें और उसकी बेस पे कोई भी बंदा उसकी प्राइस भी देख सकता है और उनकी चीज़ों को देख भी सकता है कि किस तरीके से ये बुक्स चल रही हैं। लाइक दिस फॉर एग्जांपल ये इसका नेम है, ये जनर है, ये प्राइस है। So you can develop a nice back end. वो सर्च भी कर सकते हैं बैक एंड के ऊपर कि कितनी बुक्स आपके पास पड़ी हैं, उसकी प्राइस भी आ जाएगी, and then you can also add some kind of buttons के यहाँ से परचेज कर लें। सो, मैं फ्रंट एंड की बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ बैक एंड की बात कर रहा हूँ। एंड हियर यू गो, ये मेन के अंदर डिफरेंट पेजेस आप इस तरीके से राउट करवा सकते हैं। ये डिफरेंट पेजेस राउट हो रहे हैं, ठीक है। अबाउट मी का भी पेज जैसे होता है, there are many many pages out there. और अगर आपके पास कुछ भी ना चले then you have this H T T P, H T T P exceptions, जिसको फोर ओ फोर एरर भी बोला जाता है कि आपका इंडेक्स ही नहीं है डेटाबेस के अंदर। सो, हम डेटाबेस जेसॉन का यूज़ कर रहे हैं, हम एसक्यूलाइट या एसक्यूएल का नहीं यूज़ कर रहे, उसके बारे में हम पढ़ेंगे and then we will see कि वो कैसे काम करता है। यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि बहुत ही बेसिक बैक एंड हम किस तरीके से रन करते हैं for a book store app. और ये कंप्लीट app नहीं है, आपसे रिक्वेस्ट है कि इसका कोड मैं अभी GitHub के ऊपर अपलोड कर रहा हूँ और लिंक उसका मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा इसी लेक्चर के अंदर। सो प्लीज़ इसका कोई फ्रंट एंड बनाने की कोशिश कीजिएगा। सीखने का वाहिद तरीका एक है, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। इंशाल्लाह कल को साढ़े नौ बजे पाकिस्तानी टाइम पे मुलाकात होगी। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। See you in the next video. अस्सलाम वालेकुम एंड रमज़ान मुबारक। दुआ में याद रखिएगा।